वेलकम बच्चों, अगर आप लोग कभी पटना गए होंगे तो आप लोगों ने ये जो है गोल घर को ज़रूर देखा होगा। जितने भी लोग पटना अगर घूमने के लिए जाते हैं तो गोल घर वो ज़रूर देखते हैं। इसके अलावा मंदिर वहाँ पे स्टेशन से बाहर निकलते ही हनुमान जी का मंदिर मिलता है, उसको भी लोग ज़रूर देखते हैं। तो आज हम लोग क्या पढ़ाई करेंगे, देखते हैं ये कौन सा चैप्टर है। ये है चैप्टर 4 और इस चैप्टर का नाम है Bihar aur Jharkhand. ये क्लास 5 की हिंदी बुक है और Bihar aur Jharkhand 2000 ईस्वी से पहले ये दोनों एक ही राज्य था, झारखंड पहले नहीं था, सिर्फ बिहार ही था। तो इसके बारे में और कुछ यहाँ पे दिया होगा, तो आइए हम लोग इसको पढ़ना शुरू करते हैं। बिहार भारत का पूर्वी प्रदेश है। मगध और अंग यानी पटना, अंग पटना का पुराना नाम अंग रहा है महाभारत के युग में। मगध और यंग यानी पटना, उदंतपुरी, गया, मुंगेर और भागलपुर में पहले बौद्ध विहारों मठों की अधिकता थी। बिहार हमारे देश के पूरब में है, पूर्वी भाग में है, इसीलिए पूर्वी प्रदेश कहा गया है। और इतने सारे जो नाम दिए हुए हैं, इन सभी जगहों में बौद्ध मठों की अधिकता होती थी। पालवंशी बौद्ध राजा की राजधानी उदंतपुरी, उदंतपुरी जिसको बतलाया जा रहा है, इसका मतलब बिहार शरीफ। आज के समय में हम लोग बिहार शरीफ के नाम से उस जगह को जानते हैं। तो उसका पालवंशी का कोई राजा था जो बिहार शरीफ उसका राजधानी था, उसने बिहार शरीफ को राजधानी बनाया था। इसी के पास नालंदा का महाविहार या विश्वविद्यालय था। नालंदा के बारे में हम लोग आज भी जानते हैं कि वहाँ पे विश्वविद्यालय, नालंदा विश्वविद्यालय बहुत ही विख्यात है। अभी तो उसका सिर्फ खंडहर बचा हुआ है। जो लोग वहाँ जाते हैं कम से कम उसको ज़रूर देखते हैं। अगर आप जाते हैं तो उनको उसको ज़रूर देखिएगा आप लोग, नालंदा विश्वविद्यालय के खंडहर को। तुर्कों ने विहारों को देखकर पूरे इलाके को बिहार कहा था। बहुत पहले हमारे देश में तुर्कों का राज था, तुर्क लोग यहाँ आए हुए थे। तो यहाँ पे अत्यधिक मठों को देखकर तुर्कों ने इस जगह को बिहार के नाम से संबोधित किया और वही नाम इसके लिए सूटेबल हो गया और बिहार कहा जाने लगा। बाद में पूरा प्रदेश बिहार कहा जाने लगा। श्री राम, श्री कृष्ण, तीर्थंकर महावीर तथा महात्मा बुद्ध के समय की मिथिला, वैशाली, मलकरुस, मगध, अंग तथा कर्कखंड, कर्कखंड का मतलब है झारखंड, को मिलाकर बिहार प्रदेश बना। तो इतने जो जगह का नाम दिया हुआ है, ये सारी जगहों को मिलाकर बिहार का बिहार राज्य बन गया, बिहार प्रदेश। प्रदेश का मतलब राज्य ही होता है। कर्कखंड या झारखंड एक नया प्रदेश नवंबर 2000 ईस्वी में बन गया है। तभी हम बतलाएं आप लोगों को कि 2000 से पहले झारखंड बिहार में ही मिला हुआ था, मतलब झारखंड नहीं था। 15 नवंबर 2000 ईस्वी में झारखंड नया प्रदेश के रूप में बिहार से अलग हो गया।
और उस समय ये जो डेट रखा गया है ये बिरसा मुंडा का जन्मदिन है, उस पर रखा गया है। तो बिरसा मुंडा चैप्टर में हम पहले ही बतला चुके हैं आप लोगों को। बिहार प्रदेश के उत्तर में नेपाल और दक्षिण में झारखंड है। पूर्व में बंगाल और पश्चिम में उत्तर प्रदेश तथा मध्य प्रदेश है। झारखंड के उत्तर में बिहार और दक्षिण में उड़ीसा है। पूर्व में बंगाल और पश्चिम में छत्तीसगढ़ है। इस तरह से बिहार किन किन प्रदेशों से घिरा हुआ है, बिहार का एक मैप देखकर आप लोग इसको बहुत आसानी से समझ सकते हैं। बिहार के उत्तर, उत्तर में नेपाल है, दक्षिण, दक्षिण साइड झारखंड जो हम लोग का अपना स्टेट है, उसके बाद पूर्व में बंगाल है, पश्चिम में उत्तर प्रदेश तथा मध्य प्रदेश है। झारखंड के उत्तर में बिहार और दक्षिण में उड़ीसा, झारखंड का भी यहाँ पर बतला दिया गया है। झारखंड के उत्तर में बिहार और दक्षिण में उड़ीसा है। यहाँ पे झारखंड किन किन प्रदेशों से सटा हुआ है इसके बारे में बतला दिया गया है। पूर्व में बंगाल और पश्चिम में छत्तीसगढ़ है। तो ये झारखंड का बतला रहा है कि उसके पूर्व में बंगाल है, पश्चिम में छत्तीसगढ़ है। बिहार प्रदेश गंगा, सरयू, सोन, गंडक, बागमती, कोसी तथा फल्गु से सिंचित है। इसका कहने का मतलब है कि बिहार में ये सब नदियाँ प्रसिद्ध है, वहाँ पे ये सब नदियाँ बहती है। और झारखंड के बारे में भी बतला दिया गया है कि झारखंड में स्वर्ण रेखा, दामोदर, कांची, शंख, कारो, दक्षिणी कोयल, उत्तरी कोयल, ब्राह्मणी आदि से सिंचित है। मतलब झारखंड में ये सारी नदियाँ हैं। मिथिला प्रदेश में मैथिली या जानकी का जन्म हुआ था। जानकी मतलब सीता माता, श्री राम की जो पत्नी थी उनके बारे में बतला रहा है। श्री राम ने व्याघ्रसर, ये पुराना नाम है, अभी के नाम बक्सर दिया हुआ है, स्थित ऋषि विश्वामित्र के आश्रम में शिक्षा पाई थी। आप अगर श्री राम का कहानी पढ़ेंगे, रामायण पढ़ेंगे तो आपको वहाँ पे पता चलेगा कि ऋषि विश्वामित्र से उन्होंने शिक्षा पाई थी। उन्होंने ताड़का के आतंक को समाप्त किया था। कहने का मतलब है उन्होंने ताड़का को मार दिया था। जनकपुर के धनुष यज्ञ में विजयी होकर जानकी का वरण किया था। जानकी का मतलब है माता सीता के बारे में बतलाया जा रहा है। जब उनका स्वयंवर रचा गया था तो उस समय धनुष तोड़ने की एक शर्त रखा गया था, जिसको श्री राम तोड़कर उनसे विवाह किए थे। राजगृह का राजा जरासंध मथुरा के कंस का संबंधी था। श्री कृष्ण पर बार बार आक्रमण कर रहा था। अब यहाँ पे कृष्ण की बात बतलाया जा रहा है। जब श्री कृष्ण छोटे थे उस समय कंस उन पे बार बार आक्रमण क्या करता था उसको मारने के लिए। अब जब श्री कृष्ण बड़े हो गए, वो राजा जब बन गए, तब राजगृह का राजा जरासंध, जरासंध एक बहुत ही शक्तिशाली राजा था, वह भी श्री कृष्ण पर बार बार आक्रमण कर रहा था। और राजा जरासंध और कंस दोनों संबंधी ही थे और दोनों एक ही काम कर रहे थे। तो श्री कृष्ण ने पांडव भीम की सहायता से जरासंध को समाप्त किया था। श्री कृष्ण जरासंध को समाप्त करना चाहते थे और उसका वो रास्ता निकाले। भीम से जरासंध का युद्ध हुआ और उसी के दरमियान जो है जरासंध का अंत हो गया। श्री कृष्ण की सहायता से युधिष्ठिर भारत के महान सम्राट बन गए थे। भगवान महावीर तथा बुद्ध के समय में वैशाली में गणतंत्र का विकास हुआ था।
श्री कृष्ण की सहायता से युधिष्ठिर महान सम्राट बने। जब महाभारत का युद्ध समाप्त हो गया तो एक अश्वमेघ यज्ञ कहा जाता था उस समय, सबसे बड़ा यज्ञ होता था। अगर उसको जो कर लेता था वो बहुत बड़ा प्रतापी राजा बन जाता था। इस प्रकार युधिष्ठिर महान सम्राट बने थे। भगवान महावीर और बुद्ध के समय में वैशाली में गणतंत्र का विकास हुआ था। इसी समय मगध के राजा बिंबिसार के पुत्र अजातशत्रु ने गंगा सोनभद्र के संगम पर दुर्ग बनवाया। दुर्ग मतलब बहुत बड़ा किला बनवाया। अजातशत्रु बिंबिसार के पुत्र, अजातशत्रु बिंबिसार के पुत्र थे और गंगा सोनभद्र के संगम पर उन्होंने बहुत बड़ा किला बनवाया था। राजधानी की नींव डाली और उसको राजधानी बनाया, अपना जो प्रदेश था उसका राजधानी बनाया। यही पाटलिपुत्र कहलाया और यह जगह पाटलिपुत्र के नाम से चर्चित हो गया। बाद में पाटलिपुत्र भारत की राजधानी के रूप में प्रतिष्ठित हुआ और भविष्य में इसको भारत का राजधानी भी बनाया गया था। चाणक्य ने अपने शिष्य चंद्रगुप्त को शिक्षा दी। चाणक्य एक बहुत ही विद्वान व्यक्ति थे। इसका एक बुक आता है चाणक्य नीति, जो आप पढ़ सकते हैं इसको, बहुत ही अच्छी किताब है। पहली बार में सिकंदर मगध के भय से लौट गया। सिकंदर, जिसको सिकंदर महान कहा जाता है, जो विश्व विजेता बनने के लिए निकला था, लेकिन ऐसा हो नहीं पाया और यहाँ से वह मगध से भय से लौट गए थे। दूसरी बार तो चंद्रगुप्त ने यूनानी सेल्यूकस को पराजित कर दिया। जब दूसरी युद्ध हुआ तो सेल्यूकस उससे लड़ने के लिए आया हुआ था चंद्रगुप्त से और वो पराजित हो गया। भारत का गौरव ऊंचा हुआ। चौथी पांचवीं सदी में गुप्त वंश के समुद्रगुप्त तथा चंद्रगुप्त द्वितीय ने विदेशी शकों को हरा दिया। बहुत पहले की बात कर रहा है, जिस समय ये अंग्रेजी कैलेंडर शुरू हुआ था उसके 400-500 साल बाद की बात कर रहा है। उस समय समुद्रगुप्त और चंद्रगुप्त ने विदेशी शकों को, हमारे देश में कोई विदेशी शक होंगे मतलब शक वंश होंगे, उनको हरा दिया था समुद्रगुप्त और चंद्रगुप्त ने। शकों का संकट दूर हुआ। अब शक लोग तो यहाँ से चले गए। भारत में सुरक्षा तथा समृद्धि का स्वर्ण युग आ गया। और यहाँ पे पहले ही बतलाया जाता है कि हमारा देश सोने की चिड़िया था, तो वह युग भी जब समुद्रगुप्त चंद्रगुप्त थे वह युग भी स्वर्ण युग के रूप में हमारे देश में था। अंग्रेजी राज्य में बिहार अंग्रेजों से संघर्ष करता रहा। अंग्रेजी राज्य में मतलब ये 1600 ईस्वी के बाद की बात कर रहा है। सन अठारह सौ सत्तावन ईस्वी में जगदीशपुर आरा के वीर कुंवर सिंह अंग्रेजों को पराजित करते हुए शहीद हुए थे। अठारह सौ सत्तावन का संग्राम हम लोग इतिहास में बार बार पढ़ते हैं और आप लोग कई बार पढ़ेंगे इसको। तो उस समय कुंवर सिंह अंग्रेजों से युद्ध करते हुए शहीद हो गए थे। बीसवीं सदी में महात्मा गांधी, मजहरुल हक तथा देशरत्न डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के नेतृत्व में बिहार ने अंग्रेजों के विरुद्ध संघर्ष किया। और महात्मा गांधी जब बीसवीं सदी में ये आंदोलन किए थे तो उसके साथ राजेंद्र प्रसाद और मजहरुल हक, इन लोग बिहार से ही संबंधित है, तो वे लोग महात्मा गांधी के साथ मिलकर और अंग्रेजों के खिलाफ संघर्ष किए थे।
सर्वश्री कृष्ण सिंह, अनुग्रह नारायण सिंह, जगलाल चौधरी और जयप्रकाश नारायण के नेतृत्व में बिहार सन 1942 के आंदोलन में अग्रगण्य रहा। महात्मा गांधी 1942 में जो आंदोलन किए थे तो उनके साथ संघर्ष में सर्वश्री कृष्ण, अनुग्रह नारायण सिंह, जगलाल चौधरी, जयप्रकाश नारायण, इनके बारे में आप लोग एक एक करके पढ़ाई करेंगे जब हिस्ट्री की पढ़ाई करेंगे। ये हिस्ट्री से दिया हुआ है। तो इन लोग बिहार से आंदोलन में बढ़ चढ़ के भाग लिए थे। फलतः सन उन्नीस सौ सैंतालीस में भारत स्वतंत्र हुआ और काफ़ी संघर्ष के बाद हमारा देश उन्नीस सौ सैंतालीस में आज़ाद हो गया था। झारखंड नया प्रदेश बना है। यहाँ झाड़ कटीले वृक्षों की अधिकता है। संथाली परंपरा के अनुसार संथाल, हो, मुंडा, भूमिज आदि वनवासी जातियाँ खरवारों से उत्पन्न हुई हैं। झारखंड नया प्रदेश बना दो हज़ार, दो हज़ार ईस्वी में बना है और यहाँ बहुत सारी झाड़ियाँ जैसे पेड़ हैं और कंटीले पेड़ हैं, जिसके वजह से इसका नाम झारखंड पड़ा हुआ है। संथाली परंपरा झारखंड में सबसे ज़्यादा फैला हुआ है और यहाँ पे लोग संथाल लोग हैं, हो, मुंडा, भूमिज, ये सब वनवासी जनजातियाँ यहाँ पे हैं। खरवारों की परंपरा, ये परंपरा आदिवासी लोग ही जानते होंगे और इस परंपरा के अनुसार बतलाया जाता है कि पहले रोहतासगढ़ के सूर्यवंशी राजा थे, मतलब इन लोग में से कोई रोहतास का सूर्यवंशी राजा होगा। पुराणों में करुष को मनु का पुत्र कहा गया। बाद में करुष की संतान को करुवार कहने लगे और जो आगे चलकर खरवार के नाम से प्रसिद्ध हुए। यहाँ बहुत पुरानी बात कर रहा है, पुराणों से बतलाया जा रहा है कि करुष जो थे वो मनु के पुत्र थे। तो मनु जो भगवान ने पैदा किया था, तो मनु से मनुष्य सब कहलाया, तो करुष मनु का पुत्र था। बाद में करुष की संतान करुवार कहलाने लगा और आगे चलकर करुवार से खरवार के नाम से प्रसिद्ध हो गया। टाइम टू टाइम जैसे नाम चेंज होता है वैसे ही इसमें भी हुआ है। यह झारखंड पठार, वन, पहाड़ी, घाटी, जलप्रपात और बहुमूल्य खनिजों से समृद्ध है। झारखंड में इतने सारी चीज़ें हैं जो यहाँ पे नाम बतलाया जा रहा है। इसमें मुख्य रूप से रांची, हजारीबाग, पलामू, धनबाद, सिंहभूम और संथाल परगना है। इन सारी जगहों में ये सारी चीज़ें जो बतलाई जा रही है, वन, घाटी, जलप्रपात, बहुमूल्य खनिज, ये सारी चीज़ें हमें इन सारे जगहों में मिलते हैं, जैसे कि कोयला, लोहा, तांबा, बॉक्साइट, मैग्नीज, यूरेनियम, ग्रेफाइट, सोना, चांदी, चूना पत्थर और अबरक की यह रत्नगर्भा धरती है। यहाँ पे इतने सारे जो नाम दिए हुए हैं वो सारे चीज़ झारखंड में अवेलेबल है, मौजूद हैं। यहाँ पे धरती से निकाला जाता है। तभी तो छोटा नागपुर और संथाल परगना यानी झारखंड प्रदेश में बड़े, मझूले और छोटे उद्योगों का विकास हुआ है। झारखंड में खेती बहुत कम होता है, लेकिन यहाँ पे उद्योग धंधे ज़्यादा है। परंतु यहाँ के वनों, पहाड़ियों और मैदानों में रहने वाली जनजातियाँ गरीब हैं।
बिल्कुल सही बतला रहा है, क्योंकि यहाँ पे झारखंड में मैं ज़्यादातर देखता हूँ, मैं खुद झारखंड में रहता हूँ, यहाँ पे इतनी सारी चीज़ें बतलाया जा रहा है कि इतनी सारी चीज़ें मिलती हैं यहाँ पे खनिज पदार्थ, लेकिन फिर भी यहाँ के ज़्यादातर लोग गरीब हैं। ज़्यादातर आदिवासी लोग, जनजाति लोग जो हैं उन लोग अधिक गरीब हैं। और जैसे कि यहाँ पे दिखाया गया है, बतलाया गया इतनी सारी जनजातियाँ यहाँ पे, चेरो, खरवार, मुंडा, उरांव, संथाल, असुर, बेदिया, बिरहोर, बिरजिया, गोंड, हो, कोरवा, पहाड़िया, लोहरा आदि जनजातियों ने श्रम और स्वाभिमान के साथ जीवन जीने की कोशिश की है। इन लोगों ने झारखंड प्रदेश में जीने के लिए बहुत सारी मेहनत की है। इन्होंने स्वाधीनता तथा स्वाभिमान के लिए मुगलों और अंग्रेजों से निरंतर संघर्ष किया है। उस समय जब हमारा देश गुलाम था, उस समय भी इन लोग विदेशी ताकतों से लगातार लड़ते रहे हैं और उनसे संघर्ष करते रहे हैं। इसके रूप में हम लोग सबसे ज़्यादा इसको देखते हैं, बिरसा मुंडा को देखते हैं। वो बहुत बड़े लीडर थे इन लोगों के, जिसमें से नाम भी कुछ लोगों का दिया हुआ है, दुर्जन साल, तिलका मांझी, संताल हुल, सिद्धू कानू, बिरसा मुंडा, जतरा भगत आदि ने स्वाधीनता का दीप जलाए रखा। इतने सारे लोग दिए हुए हैं, इनके नाम आप लोग कभी ना कभी कहीं किसी बुक में पढ़ेंगे इनके बारे में एक एक करके। बिरसा मुंडा के बारे में सबसे ज़्यादा हम लोग जानते हैं। तो ये सारे लोगों ने मिलकर विदेशी ताकतों के खिलाफ संघर्ष किया था। यह क्षेत्र लोकगीतों, लोक नृत्यों और सरल जनजीवन का रूप है। इससे पहले चुटिया नागपुर कहा जाता था, अब छोटा नागपुर कहलाता है। नेतरहाट पाट की ऊंचाई 3500 फीट है। यह प्रदेश झारखंड जो है, यहाँ पे लोकगीत बहुत ही प्रचलित हैं, यहाँ पे उस तरह के नृत्य भी प्रचलित हैं और लोग साधारण जीवन जीते हैं, सादगी भरा जीवन जीते हैं। पहले इसका नाम चुटिया नागपुर कहा जाता था, लेकिन अब छोटा नागपुर कहा जाने लगा। समय के साथ हर चीज़ का नाम धीरे धीरे बदल जाता है। नेतरहाट पाट एक पठार है और इसकी ऊंचाई 3500 फीट है। इस क्षेत्र में झारखंड के देवता बैद्यनाथ महादेव, रजरप्पा की देवी और पारसनाथ पर्वत पर जैन तीर्थंकर पारसनाथ के प्रसिद्ध मंदिर हैं। अब यह झारखंड राज्य विकास के पथ पर बढ़ेगा, जनजातियों का जीवन समृद्ध होगा। झारखंड प्रदेश में जो यहाँ पे मंदिरें हैं इसके बारे में बतलाया गया है। बैद्यनाथ महादेव, आप लोग को देवघर में महादेव शंकर भगवान का बहुत बड़ा मंदिर है और वहाँ पे हर साल सावन के महीने में बोल बम लोग जाते हैं। इसके अलावा रजरप्पा देवी, रजरप्पा एक पिकनिक स्पॉट है जहाँ पे लोग घूमने के लिए जाते हैं और वहाँ पे रजरप्पा देवी का बहुत बड़ा एक मंदिर भी है। और पारसनाथ पहाड़ जो झारखंड का सबसे बड़ा पहाड़ है, इसमें जैन तीर्थंकर का मंदिर बनाया गया है ऊपर में। जो लोग पारसनाथ पहाड़ पे चढ़ते हैं वो लोग उस मंदिर को जरूर देखते हैं और हर साल बहुत सारे लोग पारसनाथ पहाड़ पे चढ़ते हैं। अब यह जब बिहार से अलग हो गया है तो यहाँ पे बतलाया जा रहा है कि यह अब विकास के पथ पर बढ़ेगा और जनजातियों का जीवन समृद्ध होगा। लेकिन जब से झारखंड बिहार से अलग हुआ है, 20 साल हो गया है, लेकिन अभी वैसा कुछ कोई भी चीज़ नहीं हुआ, वैसा कुछ देखने को नहीं मिलता कि जनजातियों का जीवन समृद्ध हुआ, ऐसा कुछ भी नहीं मिल रहा है। पता नहीं कब तक होगा, हम लोग भी इंतजार कर रहे हैं। तो आइए देखते हैं इस चैप्टर में क्या क्वेश्चंस दिया हुआ है। यहाँ पे हम लोग देख रहे हैं यहाँ वर्ड मीनिंग्स दिया हुआ है हिंदी का, आप इसको पढ़ लेंगे ताकि आप लोगों को हिंदी का वर्ड स्ट्रांग रहेगा। कई बार हिंदी की कई सारे वर्डें समझ में नहीं आती है और यहाँ पे कर्ता कारक, कर्म कारक, कारक के बारे में बतलाया गया है, उसके चिन्ह के बारे में बतलाया गया है। इसको याद कर लेंगे तो ज़्यादा बेहतर रहेगा, कभी ना कभी याद करना ही पड़ेगा। इसके अलावा जो है क्वेश्चन नंबर थ्री में यहाँ पे इससे संबंधित दिया गया है, कारक से संबंधित क्वेश्चन दिया गया है, निम्नलिखित गद्यांशों के कारक चिन्हों को अलग कर लिखें तथा भेद भी बताएं। जैसे कि चाणक्य ने, तो ने एक कारक चिन्ह है और इसको बतलाना है और इसका कौन सा कारक भेद होगा ये भी बतलाना है। जैसे कि ने आपको दिखाई दे रहा है, ने आपको दिखाई दे रहा है, यहाँ पे ने कर्ता कारक का है, इस तरह से बतलाना है। इसके अलावा क्वेश्चन नंबर फोर यहाँ पे दिया हुआ है, निम्नलिखित वाक्यों के मोटे अक्षरों का लिंग निर्णय करें। मतलब यहाँ पे बतलाना है, यहाँ पे अधिकता लिखा हुआ है तो इसको बतलाना है कि यह स्त्रीलिंग है या पुल्लिंग है। इस प्रकार से सभी वाक्य में एक मोटा शब्द दिया हुआ है और इसको बतलाना है कि स्त्रीलिंग है या पुल्लिंग है। और यहाँ फाइव नंबर में सोचें और बताएं, यह इस चैप्टर का मुख्य क्वेश्चन दिया हुआ है और इसका आंसर करना है। तो आइए मैं आप लोगों को इसका आंसर बना के दिखाता हूँ। यह चैप्टर फोर Bihar aur Jharkhand का क्वेश्चन आंसर। क्वेश्चन नंबर थ्री में जो कर्ता का चिन्ह और उसका भेद बतलाने के लिए बतलाया गया था, तो यहाँ पे मैंने इसका आंसर दे दिया है। जैसे ने का कर्ता कारक, को का कर्म कारक, इस तरह से आप लोग देखकर इसको बना लेंगे। और क्वेश्चन नंबर फोर में जो वाक्य दिया हुआ था और उसमें जो मोटा अक्षर से जो वर्ड लिखा हुआ था उसका लिंग निर्णय करना था, तो मैंने डायरेक्ट इसका आंसर दे दिया है। जैसे क का स्त्रीलिंग हो गया, ख का पुल्लिंग हो गया, इस तरह से आप लोग इसको देखकर बना लेंगे। और क्वेश्चन नंबर फाइव में सोचिए और बतलाएं, जो मुख्य क्वेश्चन था इस चैप्टर का, उसका मैंने आंसर दिया हुआ है। उदंतपुरी को बिहार क्यों कहा गया? उदंतपुरी में विहारों यानी मठों की अधिकता होने के कारण उदंतपुरी को बिहार कहा गया। बिहार की चौहद्दी बतलाएं। बिहार के उत्तर में नेपाल और दक्षिण में झारखंड है, पूर्व में बंगाल और पश्चिम में उत्तर प्रदेश तथा मध्य प्रदेश है। महाभारत काल में अंग का प्रसिद्ध राजा कौन था? महाभारत काल में अंग का प्रसिद्ध राजा कर्ण था। पाटलिपुत्र की नींव कब पड़ी? पाटलिपुत्र की नींव अजातशत्रु के शासनकाल में पड़ी। नालंदा विश्वविद्यालय का विकास कब हुआ? नालंदा विश्वविद्यालय का विकास आठवीं सदी में हुआ। झारखंड का नाम झारखंड क्यों पड़ा? यहाँ झाड़ कंटीले वृक्षों की अधिकता होने के कारण झारखंड का नाम झारखंड पड़ा। झारखंड की प्रसिद्ध नदियाँ कौन कौन से हैं? झारखंड की प्रसिद्ध नदियाँ स्वर्णरेखा, दामोदर, कांची, शंख, कारो, दक्षिणी कोयल, उत्तरी कोयल आदि हैं। झारखंड के बड़े बड़े कारखाने कौन कौन से हैं? झारखंड के बड़े कारखाने मुरी में बॉक्साइट का कारखाना, बोकारो में लौह इस्पात का कारखाना, जमशेदपुर में Tata iron and steel company TISCO कारखाना आदि हैं। यहाँ पे यह चैप्टर पूरी तरह समाप्त हो जाता है। अगर हमारी वीडियो से आपको थोड़ा भी मदद मिलता है तो हमारे इस वीडियो को एक लाइक जरूर कीजिए और अब हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। और इसके अगले चैप्टर को पढ़ने के लिए हम लोग नेक्स्ट वीडियो में चलेंगे। तो आइए हम लोग नेक्स्ट वीडियो में चलते हैं।